colors tv के पॉपुलर Muskurane Ki Wajah Tum Ho में हमने अब तक देखा कि युवराज के पास कथा आती है और कहती है, नाम तो याद होगा ना कथा, और वो भी भूल गए क्या? राहुल या युवराज, किस नाम से पुकारूं मैं तुम्हें? तभी यहाँ पर युवराज कहता है कि भाभी मैं सिर्फ एक नाम जानता हूँ, गाथा, और आप जो बोल रही हैं मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। ये सुनकर कथा हैरान होती है। आगे माँ आ जाती है और कथा और युवराज दोनों ही चुप हो जाते हैं और माँ कथा को सबके पास ले जाती है और माँ कहती है कि आज कथा का तीज का व्रत है और कबीर कहता है कि कथा व्रत नहीं कर सकती है, जिसके बाद सब काफ़ी गुस्सा करते हैं। लेकिन कथा कहती है कि मैं ये व्रत करूँगी कबीर, और तुम चिंता मत करो मेरी। आगे युवराज आ जाता है और कबीर ब्रेकफास्ट करने कहता है और फिर कथा युवराज को टॉन्ट कसती है और युवराज है जो काफ़ी ज़्यादा डरा डरा फील करता है। आगे ढोल की आवाज़ आती है, सब बाहर आ जाते हैं। यहाँ पता चलता है कि कबीर की छोटी बहन का पति आया होता है और ये देखकर सभी खुश होते हैं। वहीं युवराज मन ही मन कहता है कि इसका कुछ तो करना होगा। वहीं कथा भी ठान लेती है कि वो युवराज को सज़ा दिला कर रहेगी। आखिर कैसे, ये तो आने वाले ट्रैक में ही पता चलेगा। खैर, टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।